आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम लेके आए हैं एक्सीलेंट क्वार्टर टू रिजल्ट्स का समरी फॉर Vodafone Idea या फिर वीआई रीब्रांड। जी हाँ, रीब्रांड भी हो चुका है और बहुत अच्छी खबर है इस के लिए, आगे के लिए मल्टी बैगर बनने की तैयारी शुरू हो चुकी है ऑलरेडी और उसके अर्ली इंडिकेशन इस क्वार्टर रिजल्ट्स में मिल चुके हैं। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि क्या खबर है हमारे पास में। Data is going to be in demand. जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हम लोग की डाटा पर डिपेंडेंसी बढ़ती जाएगी। आपको शायद याद हो एटीज़ में जिस तरह से ऑयल की डिमांड बढ़ती जा रही थी और देखिए आज की ऑयल की क्या Price चल रहा है, उसी तरह से ये डाटा का फेज है जहां पर जिसने ज्यादा डाटा के ऊपर कंट्रोल किया हुआ है वो आगे कंपनी बहुत ज्यादा सर्वाइव करेगी। इसका एक स्पेशलिटी है जो हम आगे बताएंगे आपको यहाँ पर। और Vodafone Idea के होने से जो वीआई ब्रांड हुआ है, एक्सपेक्टेशन ये है कि विद इन फोर क्वार्टर्स इसमें थर्टी परसेंट का प्रोडक्टिविटी बूस्ट होता है। This is as per one of the US market research survey, जो कि एक बहुत बढ़िया खबर रहेगी अगर ऐसा होता है तो। अब अगर इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की देखी जाए तो करीब करीब ट्वेंटी फोर थाउजेंड करोड़ की मार्केट कंपनी है। और अगर ऑपरेशन पैरामीटर के हिसाब से देखा जाए तो देखिए रिजल्ट की सबसे पहले बात करते हैं। यहाँ पर सेल्स जो है थोड़ी बढ़ी है, करीब करीब वन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास बढ़ी है सेल। टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी नाइन जून के क्वार्टर में सेल्स थी, वो बढ़कर टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड नाइंटी वन के आसपास हो गई है। तो एक पॉजिटिव साइन दिख रहा है, जब से गिर रही थी तब से उसके बाद से ये पहली बार अप दिखाया है। तो जैसे जैसे इकोनॉमिक एक्टिविटी पिकअप होगी उसकी सेल्स भी बढ़ रही है, जो कि एक अच्छा साइन है। टोटल इनकम जो अदर इनकम ऐड करने के बाद में टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की बजाय टेन थाउजेंड एट हंड्रेड थर्टी करोड़ के आसपास है, जो भी बहुत अच्छा साइन रहेगा यहाँ पर। एक्सपेंडिचर की बात की जाए तो एक्सपेंडिचर करीब करीब यहाँ पर इनका कम हुआ है, थर्टीन थाउजेंड करोड़ का इन्होंने एक्सपेंडिचर किया है इस बार। रिलेटिवली बात किया जाए तो प्रोविजनिंग रखी है जिसकी वजह से आगे प्रॉफिट इनको इंक्रीज होने की उम्मीद रहेगी। पचास हजार करोड़ का प्रॉफिट रखा है, प्रोविजनिंग रखी है उन्होंने आगे जो एजीआर के ड्यूज है उसके चलते हुए। इंटरेस्ट अभी भी इनका ज्यादा ही है, तीन हजार आठ सौ करोड़ की बजाय चार हजार सात सौ करोड़ का इंटरेस्ट है। तो इनको इंटरेस्ट का डेफिनेटली कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, पर इनके पास मल्टीपल ऑप्शन है जो हम सारे डिस्कस करेंगे, जिससे चलकर इनकी बॉटम लाइन फिर बढ़नी शुरू होगी। ये सीधा सीधा उनकी प्रॉफिटेबिलिटी में इंक्रीज होगा जैसे ही ये इन्होंने इंप्लीमेंटेशन किया। तो अभी आपको ये डर्ट चीप Price में मिल रहा है, जब भी इनके प्लान इंप्लीमेंटेशन का अनाउंसमेंट होगा उसके बाद आपको ये फिर नहीं मिलेगा इतने सस्ते Price में। तो इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बहुत बढ़िया मौके पर आपको मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो नेट प्रॉफिट में भी बहुत शानदार इंप्रूवमेंट आया है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ के नुकसान की बजाय सेवन थाउजेंड करोड़ का नुकसान हुआ है। अब आप बोलेंगे कि नुकसान हो रहा है, फिर भी आप बोल रहे हैं बहुत फायदे की बात है। तो दोस्तों बात समझने की कोशिश कीजिए, अभी यहां पर जो रेवेन्यू चल रहा है वो कम चल रहा है क्योंकि इन्होंने डाटा और प्लान्स के ऊपर वॉर चली हुई है, Price वॉर रिलायंस जियो की वजह से, पर वो ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। जैसे ही इंप्रूव होना शुरू होगा और उसके साइंस दिखने लगे हैं थोड़े थोड़े, तो ये और भी अच्छा चलेगा। हमारी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, आप एटलीस्ट एक सिम कार्ड फ्रॉम वीआई से बाय कीजिए, जो कि उनके कस्टमर बेस को इंक्रीज करेगा। इस क्वार्टर में उन्होंने रिपोर्ट किया है करीब करीब 8 मिलियन कस्टमर्स रिड्यूस हुए हैं। तो जो पुराने कस्टमर है जो यूज़ नहीं कर रहे हैं, एक्टिव नहीं हो रहे हैं, उनका रिड्यूस नंबर बढ़ता जा रहा है। तो इसका मतलब है जो अब बचेंगे वो परसेंटेज वाइज एक्टिव कस्टमर बने बचेंगे, उससे उनका रेवेन्यू पर यूजर जो है वो बढ़ेगा। इसका अभी एक एग्जाम्पल बताते हैं। पोस्ट पेड प्लान में Vodafone की डोमिनेंस है। दोस्तों, हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी के एक्टिव इंट्राडे ट्रेड करते हैं और साथ में टेक्निकल वर्कशॉप भी कराते हैं और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं, आपको एट थाउजेंड रुपीज चार्जेस है। तो देखिए पोस्ट पेड डोमिनेंस की बात की तो Vodafone में 42% का इन्होंने इनके पास में डोमिनेंस है, जो कि बहुत बढ़िया व्यू दिखा रहा है। एयरटेल के पास महज 28% है, तो ये एक अच्छा साइन रहेगा इसका। अब यहाँ पर देखिए प्रमोटर की होल्डिंग जो है अगर, तो प्रमोटर की होल्डिंग करीब करीब बाईस, सॉरी, सेवेंटी टू परसेंट के आसपास है और वहीं पे अदर्स जो सेकंड कैटेगरी सबसे ज्यादा है उनके पास में 16% की यहाँ पर होल्डिंग है, जो कि एक बहुत बढ़िया साइन है। अगर आप देखेंगे प्रमोटर के पास यही एक ऑप्शन है जो जिससे वो अपना डेप्ट को बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं। यहाँ से कुछ स्टेक सेल कर सकते हैं, मल्टीपल वेज से सेल करने का ऑप्शन है। एफआईआई को दे सकते हैं, चाहे तो डीआई को दे सकते हैं, चाहे म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनीज को सेल कर सकते हैं ऑफिस के थ्रू। तो ये बहुत बढ़िया ऑप्शन है इनके पास में। अभी इनके पास बहुत सारी होल्डिंग अपने पास बाकी है। अगर अदर कैटेगरी में देखा जाए तो एफआईआई के पास 6% है और इंश्योरेंस कंपनी ने भी करीब करीब 0.3, म्यूचुअल फंड ने 0.5 और अदर्स डीआई ने फोर पॉइंट एट परसेंट अपने पास होल्डिंग रखी हुई है। इन्होंने आईबीएम के साथ बिग डाटा के साथ टाई अप किया है, जैसा हमने बताया है दोस्तों। Data is going to be the king. आप डाटा को कैसे एनालाइज करेंगे, क्या करेंगे, तो बिग डाटा के थ्रू आईबीएम हेल्प करेगी उनको। यहां से डाटा का एनालिसिस करके बताएंगे कि कहां पे कस्टमर जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं और उनको फिर वापस लाने का क्या जरिया जरिया होना चाहिए। और साथ ही साथ में जो उनके पास डाटा अवेलेबल है उससे ये भी एनालिसिस कर सकते हैं कि कस्टमर की स्पेंडिंग कैसी है, क्या कर रहे हैं, और उसके बाद में उनके कस्टमाइज प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं जो ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर सपोज कोई ज़्यादा डाटा यूज़ करता है तो उनके लिए ज़्यादा डाटा का पैकेज प्रमोट करो। जो लोग ज़्यादा वॉइस वाले बात करते हैं तो उनसे वॉइस वाला पैकेज बात करो। तो इस तरह से इनका आगे का बढ़िया काम रहेगा। किसी को अगर पोस्ट पेड रिकमेंडेशन करना है तो वो भी इस डाटा के थ्रू एनालिसिस करके इनको मार्केटिंग अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी मिल जाएगी। अब जरा इसका रिजल्ट का हम एक बार जरा देख लें कि भाव पर क्या फर्क पड़ा है। तो देखिए एक मॉर्निंग में एक स्पाइक बनी थी करीब आठ रुपये सत्तर पैसे, आठ रुपये अस्सी पैसे, नौ रुपये तक चली गई थी ये, और उसके बाद में फिर थोड़ा फिजल आउट हुआ है और यहाँ पर अभी स्टेबिलिटी आ रही है आठ परसेंट। आपको ये भी समझना है कंटेक्स्ट, क्योंकि मार्केट ओवरऑल थोड़ा सा नेगेटिव है। अब अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखा जाए तो देखिए ये एक जोन जो बन गया है ये बहुत बढ़िया कंसोलिडेशन जोन है और इसको हम आगे बताएंगे भी आपको। ये तो टेक्निकल पैरामीटर पर हम बता रहे हैं यहाँ पर। ये देखिए ये रीजन जो बन चुका है अब यहाँ से, ये तो ये एक बहुत अच्छा कंसोलिडेशन जोन है यहाँ पर। इसने लोअर लेवल करीब 760 और हायर लेवल करीब 937 इस रेंज में बहुत टाइम स्पेंड कर दिया है। अब ये यहाँ पर कंसोलिडेट करके हमारे हिसाब से जैसे 940 को क्रॉस करेगा, फिर अपना ये 52 वीक हाई को क्रॉस करके ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो ये भी एक अच्छा इंडिकेट होगा आगे आने वाले समय के लिए। 5G ready है ऑलरेडी, 5G का ऑप्शन जैसे होगा they will participate in it as per Ravindra Thakkar, और उसके बाद में इनकी अच्छी रेवेन्यू जनरेट होगा वहां से, क्योंकि 5G के थ्रू आपको हम बता रहे हैं आप मूवी पूरी की पूरी तीन मिनट में डाउनलोड कर सकते हैं, तो बहुत सुपर फास्ट स्पीड आएगी। काफ़ी जगह पर प्रॉब्लम हो रही है अभी स्पीड की वजह से, पर ये अब सब जगह पर इंप्रूव होने की शुरू हो जाएगी आगे आने वाले समय में। तीन की फैक्टर्स जो इनको आगे के लिए बहुत बढ़िया रहेंगे, जैसे हमने बताया आईबीएम के साथ बिग डाटा का टाइप किया है, तो उससे डाटा एनालिटिक्स करके इनकी सेल्स में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो सकती है। दूसरा, ये लोग डेप्ट को रिड्यूस करना है, डेफिनेटली इनके ऊपर इनके पास प्लान है, और ओएफएस का एक सबसे ईजीएस्ट प्लान है जो अपने प्लान के हिसाब से ये लोग डेप्ट को रिड्यूस करने के डाल सकते हैं, जिसमें फॉरेन पार्टिसिपेंट्स के लिए भी अलाउ कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस कंपनी और डीआईएस, और साथ ही साथ में अदर्स, आप और हम जैसे लोग। तो अगर ये आता है तो डेफिनेटली इसके लिए एक ट्रिगर पॉइंट होगा अपवर्ड डायरेक्शन के लिए, क्योंकि आप समझिए क्यों उनको निकालना होगा। जब भी कोई कंपनी ओएफएस निकालती है, अगर कोई डेप्ट को रिड्यूस करने के लिए निकालेगी तो वो कम, और अपने ऑपरेशन एफिशिएंसी के लिए निकालेगी तो उससे at the end of the day profitability बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये एक अच्छा साइन माना जाता है कंपनीज के रेफरेंस में, जब भी वो ओएफएस को प्रमोट करने की कोशिश करते हैं, ओएफएस को बेचने की, ओएफएस के थ्रू अपने स्टेक होल्डिंग बेचने कर सकते हैं। 72% उनके पास पड़ा हुआ है, तो उसको तो डेफिनेटली पाँच से दस परसेंट तो आराम से निकाल सकते हैं उसको। और रिवेन्यू पर यूजर, जैसा हमने बताया, ये रिवेन्यू पर यूजर अब धीरे धीरे ग्रो करेगा। इस क्वार्टर में झलक दिखने लगी है, बताते हैं इस क्वार्टर की क्या झलक आ रही है। अगर देखेंगे यहाँ पर तो देखिए इस क्वार्टर में उनके पास रिवेन्यू पर यूजर था 107, और अगले क्वार्टर में बढ़कर, जो पिछले क्वार्टर में था 107 था, वो बढ़कर 119 हो गया है। बारह रुपए पर यूजर एवरेज रिवेन्यू बढ़ रहा है। तो इवन दो आप समझिए करीब करीब आपका नंबर ऑफ कस्टमर्स रिड्यूस हो गया आठ मिलियन से, जो कि तीन परसेंट के आसपास है, पर रिवेन्यू पर यूजर के हिसाब से 112 बढ़ गया है, जिसकी वजह से इनकी सेल्स जो है इंक्रीमेंट दिखा रही है। तो ये एक बहुत अच्छा पैरामीटर होता है जो आपको समझना है। आगे आने वाले समय में कस्टमर भी बढ़ेंगे जब धीरे धीरे इनकी प्रॉफिट प्रोफिशिएंसी बढ़ेगी वीआई ब्रांड के थ्रू, तो उससे बढ़िया काम चलेगा। अगर यहाँ पर आपको सलाह हमारी तीन सलाह देंगे, पांच बाय पांच का रूल है, हमेशा ध्यान रखिए। अगर आप मिड कैप या स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पाँच परसेंट से ज़्यादा अलोकेशन मत कीजिएगा, और ऐसे कम से कम पांच कंपनीज में इन्वेस्ट करना है आपको। इसको होल्ड रखिए, बाय कीजिए और होल्ड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है, और लॉन्ग टर्म का हमेशा अपना एक्शन प्लान रखिए, कभी भी शॉर्ट टर्म में मत करिएगा अपना इन्वेस्टमेंट। अगर कंक्लूजन किया जाए तो इनमें से कोई भी एक ट्रिगर अगर इसको मिलता है तो वो बहुत अच्छा रिटर्न देगा आने वाले समय के लिए। ये एक बहुत बढ़िया पोजीशन पर बायस्ड है। यहाँ पर इसकी बाइंग रेंज क्या होगी वो भी हम बताएंगे आपको आपके लॉन्ग टर्म के रेफरेंस से। तो देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर अंडर वैल्यू, फेयर वैल्यू और ओवर वैल्यू, हमारे सिस्टम के हिसाब से जो हमने कैलकुलेशन किया है इसकी अंडर वैल्यू जो है वो है छह रुपए के नीचे। अगर कभी भी छह रुपए के नीचे मिलता है तो आप इसको आंख बंद करके खरीद सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए आपको। फेयर वैल्यू जो है इसकी, जिसमें अभी वो चल रहा है सात रुपए से नौ रुपए के बीच में फेयर वैल्यू है। Lower range of fair value आप अक्यूमुलेट कर सकते हैं, जैसा हमने बताया उस बॉक्स के रेंज में भी आपको याद है सेवन सिक्सटी के आसपास की रेंज थी, वहां पर उससे नीचे अपने आप से डिमांड आ रही थी और ऊपर चलता चला जा रहा था। तो ये देखिए ये भी, ये भी उससे मैच कर रहा है यहाँ पर। और ओवर वैल्यू वो रेंज है जहां पर अभी अगर जाएगा तो आपको थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। पंद्रह के ऊपर चला गया अभी इस क्वार्टर में तो वहां पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। ये एक रिलेटिवली इजी टेक्निक रहती है जिसके थ्रू आप पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो अपना लाइक जरूर बताइएगा और consult your financial advisor before investing and trading. और अगर हम इसके टारगेट की बात की जाए, हमारा लॉन्ग टर्म का टारगेट इसका पचास के अबव है। तीन साल के अंदर ये लॉन्ग टर्म में पचास से ज्यादा देगा आपको पैसा का भाव। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत। और ये चार वीडियो आपके लिए प्रस्तुत है हमारे चैनल के, जो आप देख सकते हैं अपनी मर्जी से। Bye guys.